नमस्कार, आप Bharat Live देख रहे हैं और ये रातों रात है, जहां हम आपको हमेशा से ऐसी ही खबरें देते हैं जो खबर आगे चलकर Bihar की राजनीति की दिशा और दशा तय करती है और आगे की रणनीति बनाई जाती है। आपको बता दें, Bihar में पूरे दिन आज एक ही घटना पर सभी लोगों की नज़र थी। अगर बात पिछले 24 घंटे की करें तो कल शाम से ही जब से नीतीश कुमार दिल्ली गए और दिल्ली जाने की बातें जो खबरें में आई, उसके बाद से एक ही चर्चा है कि जेडीयू के जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होनी है उसमें क्या निकलकर सामने आएगा। अब बैठक भी हो चुकी है, जो निकलकर सामने आया है हमने आपको बताया भी है। अब फिर से नीतीश कुमार जेडीयू की कमान किसी और व्यक्ति के हाथ में दे चुके हैं जो उनके काफ़ी करीबी हैं और नीतीश कुमार ने हमेशा ऐसा ही किया है। अब नीतीश कुमार ने उनको दे तो दिया, लेकिन उसके पीछे की नीतीश कुमार की रणनीति क्या है, क्या प्लान बना रहे हैं? तो बाबा नीतीश कुमार ने जो कार्य किया है हमेशा ऐसे ही कार्य करते आ रहे हैं, तो आज फिर से उसी बात को दोहरा दिया, अपने करीबी को फिर से उस सीट पर बिठा दिया जो नीतीश कुमार अपने कंट्रोल में रखना चाहते हैं। तो क्या प्लान कर रहे हैं नीतीश कुमार?
सनी, नीतीश कुमार की जब चर्चा आप करते हैं, नीतीश कुमार की बात जब करते हैं, तो इसका मतलब कि आप Bihar के मुस्तकबिल की बात करते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार Bihar के मुखिया हैं, उनके साथ जो भी अच्छा और बुरा होगा उसका असर सीधे सीधे Bihar की जनता पर पड़ना है।
जी।
और तेरह करोड़ जनता टकटकी लगा करके देखते रहती है कि नीतीश कुमार के साथ क्या हो रहा है।
जी।
आज जो फैसला आपने देखा और फैसला जब आ गया, उससे पहले Bharat Live लगातार इस बात की चर्चा कर रहा था कि आखिर इसमें होगा क्या, क्या होना है, ये तो Bharat Live की जनता ने बता दिया, Bihar की जनता को ये जानकारी मिल गई और Bharat Live की जनता ने इस बात को कहीं ना कहीं स्थापित कर दिया कि जो हम बात कह रहे थे वो बात अब हो गई है।
जी। जी।
इस बात में हमने शुरू से कहा था नीतीश कुमार का ये फैसला अच्छा है बुरा है ये आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि किसी भी फैसले का त्वरित तत्काल आप कोई भी डिसीजन नहीं बता सकते हैं कि ये फैसला गलत है या सही है, जब तक उस फैसले को थोड़ा वक्त नहीं देते हैं।
जी।
नीतीश कुमार ने एक फैसला लिया था जिसको वक्त भी नहीं देने की जरूरत पड़ी और उन्हें तुरंत बदलना पड़ा। आप समझ सकते हैं जदयू के अंदर में किसी के पास कोई भी पद चला जाए, लेकिन बॉस तो नीतीश कुमार रहेंगे, इतना आप मान के चलिए।
जी जी। जी।
अभी वर्तमान स्थिति में नीतीश कुमार को धकेलने का किसी में मादा नहीं है।
जी।
आप बालहट कर सकते हैं, थोड़ा सा नीतीश कुमार को झटका दे सकते हैं, लेकिन धक्का देकर के बाहर नहीं कर सकते हैं, जैसा कि आरसीपी सिंह ने किया।
जी।
उन्होंने झटका दिया लेकिन धक्का देकर के बाहर नहीं कर पाए। नीतीश कुमार ने बहुत जल्दी, आपने देखा होगा कि महीना भी पूरा नहीं हुआ है कि उन्होंने डिसीजन ले लिया और उनको पद से मुक्त कर दिया।
जी।
अब इसके बाद ललन सिंह को बनाने के पीछे उनका प्लानिंग क्या है, नीति क्या है, ये ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो क्या नीतीश कुमार से एक बार फिर गलती हो गई है? ये एक बड़ा प्रश्न है इस प्रश्न को हम यहीं छोड़ करके जाते हैं, जिसकी चर्चा हम बाद में करेंगे।
जी। जी।
लेकिन उससे पहले जो सामने नजर आ रहा है हम उसकी चर्चा करते हैं।
जी।
सामने से नजर आ रहा है कि ललन सिंह को बना करके नीतीश कुमार ने सीधा संदेश दो लोगों को दिया है। एक लालू प्रसाद को संदेश दिया है कि यदि आप ये सोच रहे हैं कि झुक करके आपके साथ हम आएंगे तो आप भूल जाइए, गफलत में हैं आप।
जी।
पहला नंबर क्यों ऐसा है तो इसका हम जवाब आपको देंगे, तुरंत आपको बताते हैं।
जी।
क्योंकि Bihar की राजनीति में जो बात तैरते रहती है हम उसको छान करके ला करके आपके पास रखते हैं। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को पूरी मजबूती के साथ यह जवाब दिया है कि यदि आप जैसे को तैसा कर सकते हैं तो हम का कम हैं हम भी आपको आप ही की भाषा में जवाब देंगे।
जी। जी।
आपने आरसीपी सिंह को ले लिया ना, आरसीपी सिंह के जरिए आप हम पर राज करना चाहते थे ना, तो लीजिए आरसीपी सिंह को हमने दे दिया आपको, अब राज करके दिखाइए।
जी।
क्योंकि ललन सिंह का चेचिस थोड़ा टेढ़ा है
जी।
आपको पता है कि हमेशा उनको जाकर के अलाइनमेंट कराना पड़ता है, और वो अलाइनमेंट कौन करता है आपको पता ही है।
जी।
सबसे ज्यादा अगर खुश कोई नजर आया तो आपने ये भी तस्वीरों में कल देखा होगा कि जब जश्न मनाया जा रहा था तो ये जश्न आरसीपी सिंह के मंत्री पद ग्रहण करने, उनके अध्यक्ष बनने से ज्यादा बड़ा जश्न था क्योंकि अबीर गुलाल लगाने वाले चेहरे जाने पहचाने थे।
जी। जी।
आपने नीरज कुमार को देखा?
जी।
नीरज कुमार की खुशी का आपको अंदाजा लगा? नीरज कुमार के साथ कितना अन्याय हुआ है। नीरज कुमार जैसे मुखर व्यक्ति को आपने हाशिए पर रखा था और ललन सिंह के अध्यक्ष बनने से पहले उनको मुख्य प्रवक्ता बनाया गया, एक सम्मान उन्हें मिला।
जी।
दूसरा उनको अपमानित करने का काम किया गया कि मंत्री पद उनको इससे पहले दिया गया था, लेकिन इस बार के मंत्रिमंडल से उनको बाहर रखा गया।
जी।
जबकि नीरज कुमार बहुत ही माने कैलकुलेटेड व्यक्ति हैं, जानकार हैं और जो काम करते हैं बड़ा ठोक बजा करके करते हैं।
जी।
भले वो चूंकि पार्टी अलग अलग है, बयान देने की जरूरत पड़ती है, बयान के लिए वो माने जाते हैं, इसलिए लालू प्रसाद पर हमेशा हमला करते रहते हैं।
जी जी।
अब ये बात स्पष्ट नजर आ रही है कि दो धुरियां नदी के दो पार्ट कभी नहीं मिलते हैं। एक आप, हालांकि राजनीति में ये बहुत कहना बड़ा मुश्किल है कि कब कौन मिल जाएगा, कब क्या हो जाएगा, लेकिन एक तरफ AnantSingh जो कि आरजेडी में है, ललन सिंह के धुर विरोधी हैं, और दूसरी तरफ ललन सिंह जो AnantSingh के धुर विरोधी हैं और नीतीश कुमार के पास खड़े हैं।
जी। जी।
पहले ये दोनों नीतीश कुमार के पास हुआ करते थे, अब दोनों में दूरियां हो गई हैं। ऐसी स्थिति में आरजेडी और जदयू के मिलन का जो कार्यक्रम था उसको आप तत्काल खत्म ही मानिए क्योंकि संपादक नमन मिश्रा जी एक बात कहते हैं और बड़ा बारीकी से उन्होंने इस पूरे प्रकरण को रखा था कि नीतीश कुमार किसी के साथ गठबंधन की बात नहीं कर रहे हैं, किसी के साथ जाने की बात नहीं कर रहे हैं।
जी।
नीतीश कुमार अपना एक अलग आइडेंटिटी बनाने के चक्कर में लगे हुए हैं और यही कारण है कि लवकुश समीकरण को साधने की तैयारी कर रहे हैं।
जी।
और ये आइडेंटिटी नीतीश कुमार की अकेले की होगी। पहले वो किसी न किसी के साथ आइडेंटिटी बनाते थे, कभी जरूरत पड़ी तो भाजपा भाजपा के साथ बना लिए, कभी एनडीए का हिस्सा हो गए, कभी कभी वो आरजेडी और कांग्रेस के साथ चले आए, महागठबंधन का हिस्सा हो गए, तब आइडेंटिटी उनकी छुप जाती थी।
जी जी। जी।
भले ही ये कहा जाता था कि वो बॉस हैं, वो मेन चेहरा है, लेकिन उनकी आइडेंटिटी कलेक्टिव होती थी। आज जो स्थिति है उस स्थिति में नीतीश कुमार अपनी व्यक्तिगत आइडेंटिटी बनाना चाहते हैं, क्योंकि वो छवि उनकी धूमिल हो रही है। 2005 वाले रास्ते पर आने के लिए वो तैयारी कर रहे हैं। उस तैयारी में ललन सिंह उनके सबसे करीबी व्यक्ति माने जाते हैं, क्योंकि राजनीतिक शुरुआत जेपी आंदोलन से ही दोनों एक ही कमरे में रहते थे और एक साथ दोनों की नीतियां बनती थी।
जी।
अब ऐसी स्थिति में आप समझ लीजिएगा कि दो दोस्त पुराने जब मिल जाए तो खूब छक्के होता है।
जी।
तो ऐसी स्थिति में आप समझ लीजिएगा कि नीतीश कुमार चुनाव की तरफ बढ़ रहे हैं और यही बात संपादक नमन मिश्रा जी लगातार कहते आ रहे हैं कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार अब इस बात के लिए तैयार नहीं है कि वो इनके साथ ना रह के उनके साथ रह ले, क्योंकि बहुत हो गया अब।
जी।
और ऐसी स्थिति में जब चुनाव की तरफ जाएंगे तो उनके पास जो भी उनका सीट मिलेगा या Bihar की जनता जो भी उनके साथ करेगी, इसकी तैयारियों का एक और जायजा ले सकते हैं कि आपने देखा कि किस तरह से एक तरफ उमेश कुशवाहा है, दूसरी तरफ उपेंद्र कुशवाहा, दोनों लगातार जनता के बीच में जा रहे हैं और खुद नीतीश कुमार जनता दरबार लगा रहे हैं।
जी। जी।
अब आप समझिएगा कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री, Bihar प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा, कुश यानी लव और कुश, और दूसरी तरफ उन्होंने कहीं ना कहीं ललन सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष बना करके सवर्णों को भी साधने का काम किया है।
जी। जी।
जो खास एक समाज, भूमिहार समाज, जो कि वोटिंग में एग्रेसिव वोटिंग करता है और सब आ, समाज के से अलग थोड़ा एग्रेसिव वोटिंग करता है, वो अपने लिए कुशन खोज रहा था, जगह खोज रहा था, जिस जगह को कहीं ना कहीं नीतीश कुमार ने देने का कोशिश किया है। अब ये कितना सफल कर पाएंगे ललन सिंह, ये दिगर बात है, लेकिन एक बात तो तय है कि जो संपादक नमन मिश्रा जी ने कहा था कि चुनाव की तरफ बढ़ रहे हैं, उसकी पूरी तैयारी में कहीं ना कहीं ललन सिंह सबसे फिट बैठते हैं।
जी। जी।
इसका एक और उदाहरण आपको दे रहे हैं कि याद होगा आपको कि लाइव के समय में हम लोगों ने बातचीत किया था जब ललन सिंह की घोषणा हो चुकी थी।
जी जी।
हालांकि हमने तो घोषणा आज से पंद्रह दिन पहले कर दिया था, हमने तो घोषणा तभी कर दिया था जब आरसीपी सिंह मंत्रिमंडल में शामिल हुए, तो हमने घोषणा कर दिया था कि भैया अब हो गया, और कहा, वो कह ही दिए थे, खुद कहा था उन्होंने कि मेरे और ललन सिंह में कोई अंतर नहीं है।
मंत्री इनका छुट्टी है। जी।
अब ऐसी स्थिति में ललन सिंह की एक विशेषता जो हमने बताई थी, वो विशेषता उनकी है तोड़ फोड़ मरोड़।
जी।
आपने देखा कि अब तक जदयू के अंदर में जितने भी नेता नजर आ रहे होंगे आपको, वो कहीं ना कहीं दूसरी पार्टी से आए हैं, क्योंकि कैडर बेस्ड पार्टी नहीं है।
जी।
और उसके बाद भी इतना मजबूती के साथ पकड़ बनाए हुए नीतीश कुमार, ये बड़ी बात है। तो कहीं ना कहीं उन लोगों को लाने का काम ललन सिंह ने किया है।
जी।
आप पहला देख लीजिए कि हाल फिलहाल में 2020 के चुनाव से पहले जितने भी खंडन किए गए, विखंडित हुआ, उसमें आपने देखा होगा कि ललन सिंह ने किस तरह से कांग्रेस के लोगों को अपने पाले में लाया, किस तरह से आरजेडी के लोग आए, चाहे वो विधायक हों या विधान परिषद के सदस्य हों, सबको लाने का काम किया और एक हड़होड़ मचा दिया था विधानसभा से पहले।
जी। जी।
तेजस्वी यादव को अपने लोगों को रसरी में बांध करके, पगहा में बांध कर रखने की जरूरत पड़ गई थी।
जी।
और आज आप समझ लीजिए कि जब पगहा काटने वाला व्यक्ति सामने आ गया हो तो निश्चित रूप से डरना चाहिए ना।
जी।
तो लालू प्रसाद को सबसे बड़ा डर दे दिया है और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी को भी डर दे दिया है।
जी।
तीसरा सबसे महत्वपूर्ण बात कि ललन सिंह ने यह बात पहले ही साबित कर दिया था कि वो अध्यक्ष बनने जा रहे हैं। जब हम आपको दिखाए थे कि उपेंद्र कुशवाहा के घर पर खुद मिलने गए थे, जब खुद मिलने गए थे तो उन्होंने जा करके कह दिया था, फिर आपको एक बार बता रहे हैं कि इन्हें उन्हें मत सोचिएगा, जो कर रहे हैं वही सोचते रहिए और साथ ही हम लोग चलेंगे, लंबा चलना है तो थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा।
जी। जी।
अब सफर में सफर में आप जाते हैं, आपको रिजर्वेशन नहीं मिलता है तो एडजस्ट ना करके जाते हैं, तो एडजस्ट करके गंतव्य तक तो पहुंच ही जाते हैं।
आड़े तिरछा होना पड़ेगा, उठा पटक तो होता ही है।
अब वहां जाकर के अपना पूरा हाथ पर फैला कर अपना गाड़ी बुला करके घर तक पहुंची है, लेकिन रेलवा में तो आप पहुंचिए ना जाइए गंतव्य तक।
जी।
तो ये तो बात समझ में आ गई कि एडजस्टमेंट करना पड़ेगा और उपेंद्र कुशवाहा एडजस्टमेंट के लिए तैयार हैं, कारण कि अब मरता क्या ना करता, अब उनके हाथ में रह क्या गया है, अब कोई उपाय नहीं है, पार्टी खत्म, लोग खत्म, क्योंकि लोगों को तो आपने संगोरा नहीं।
जी। जी जी। कोई उपाय नहीं है।
हाँ, एक बात जरूर है कि इन दोनों की मुलाकात में एक बात जो भीतरिया है वो आपको बता रहे हैं कि दोनों में एडजस्टमेंट ये हुआ है कि ठीक है आपको रिजर्वेशन टिकट नहीं मिला है, हम एगो सीट पर है ना, थोड़ा सा आप बैठ लीजिए, थोड़ा सा हम बैठ लें, यानी कि आपके जो लोग हैं उनको एडजस्ट हम करेंगे, तो बहुत बड़ी बात है।
जी। जी।
उपेंद्र कुशवाहा का मान सम्मान भी रह जाएगा और जो लोग अब तक हाशिए पर थे, इंतजार कर रहे थे कि अरे दादा हमरा क्या होगा, ये तो उपेंद्र कुशवाहा हमको ले लिया,
जी। उसको उसका कुछ होवे नहीं किया था।
अब उस सारे लोग जो हैं भीतरे भीतर भले ही चिंतित जरूर थे, लेकिन अब चिंता का लग रहा है कि कुछ दूर होगा। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण बात कि आप देखिए दलित समाज को भी साधने का इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है।
जी जी।
अशोक चौधरी के साथ भी ललन सिंह का संबंध बहुत बेहतर है, जो आरसीपी सिंह के साथ नहीं हो पा रहा था।
जी।
तो एक तो ये फ्रंट भी है। तीसरा सबसे महत्वपूर्ण चीज कि आरसीपी सिंह पॉलिटिकल व्यक्ति नहीं थे, वो एक प्रशासनिक अधिकारी थे।
जी।
उन्हें पॉलिटिकल भले ही वो जितना कह लें, लेकिन पॉलिटिकल समझ उनकी कम थी, वरना न तो उनका ये पद जाता न वो पद जाता।
जी। जी।
लेकिन उन्होंने कुछ जल्दीबाजी की। कुछ जानते हैं आप कि अधिकारी और राजनेता में बड़ा अंतर होता है। अधिकारी चाहे जितना भी बड़ा हो जाए, राजनेता उनको उंगली पर नचाता है।
जी।
तो कहीं ना कहीं वही गलती कर गई कर गए वो, चूंकि राजनीतिक समझ उनकी मात्र दस साल की थी। अब ललन सिंह जैसे कद्दावर नेता जो कि जेपी आंदोलन से निकल करके आए हैं, तो आप समझ सकते हैं कि एक और जेपी आंदोलन के सेनानी के हाथ में Bihar का एक बड़ा दल जदयू, जो पिछले 16 साल से सत्ता में है, उसके हाथ में कमान मिल गया है। और ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार ने एक तीर से कई निशाने साधे हैं। और खास करके छटपटाहट आप देखिएगा तो कांग्रेस में और साथ साथ भारतीय जनता पार्टी दोनों में छटपटाहट देखिएगा।
जी।
अगर जरूरत महसूस हुई तो नीतीश कुमार और ललन सिंह कुछ ऐसा खेला खेला कर देंगे जो आंख से तो नजर नहीं आएगा पर करेजा बड़ा चोट करेगा।
जी।
अब इंतजार कीजिए, अभी तो शुरुआतें हुआ है। छः तारीख को पटना आ रहे हैं, आने के बाद जो हमारी सूचना है उसके अनुसार छः तारीख को पटना आ रहे हैं। अभी तो पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस किए हैं, पहले को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत कुछ हुआ है, अब अगले प्रेस कॉन्फ्रेंस के इंतजार कीजिए और इसके बाद खेला तो हो गया है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी जी। जी।
और प्लानिंग प्लानिंग तो जबरदस्त है, धीरे धीरे सब खोलेंगे।
जी तो नीतीश कुमार ने आज ललन सिंह को अध्यक्ष का पद देकर ऐसा प्लान बना लिया है जो आगे की रणनीति नीतीश कुमार की है, आगे सोचने वाले व्यक्ति हैं और किस प्रकार से वो Bihar की राजनीति करते हैं ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि ललन सिंह के बनाए जाने से पार्टी में कई लोगों की जो नाराजगी है वो खत्म हो जाती है। उनका रिश्ता कुछ दिन पहले ही उपेंद्र कुशवाहा से भी अच्छा हुआ था, अशोक चौधरी से भी अच्छा है, आरसीपी सिंह से भी अच्छा है और नीतीश कुमार से तो अच्छा है ही। तो इस स्थिति में नीतीश कुमार ने अपने पार्टी को बचा लिया है और पार्टी में जो टूट की खबरें आ रही थी उन सभी बातों को अब लगता है कि विराम लग जाएगा। बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।